आज की वीडियो में हम बनाएंगे बहुत आसान और जटपट से तयार हो जाने वाला वेज़ चीज सेंडविच इस इजी वेज़ सेंडविच को बनाने में सिर्फ 10 मिनट ही लगते हैं और इसमें हेल्दी वेज़िटेबल और मज़ेदार चीज की फिलिंग है इसलिए ये सभी को बहुत पसंद आता है मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ दिये हुए बेल आइकन को भी जरूर दबाए ताकि मेरी आने वाली नई रेसिपेज अब जरूर देख पाए इस इजी वेज़ चीज सेंड्विच रेसिपी के लिए ये सारी समगरी इकठी कर लें चीज सेंड्विच बनाने के लिए सबसे पहले हम एक निक्सिंग बॉल में डाल रहे हैं बारी काटा हुआ एक प्यास एक चॉप किया हुआ टमाटर बारे काटी हुई एक medium size शिमला मिर्च बारे काटी हुई एक हरी मिर्ची एक तिहाई चमच या स्वादनुसार नमक एक चुथाई चमच करम मसाला और इसे थोड़ा चट पटा बनाने के लिए एक चुथाई चमच चाट मसाला डाल कर इन सभी को आपस में अच्छे से मिक्स कर ले अगर आप चाहे तो इसमें अपने पसंद के सबजियां जैसे उबली हुई स्वीट कॉन, मतर या कद्दुकस की हुई गाजर डाल कर भी मिला सकते हैं थोड़ा तीखा बनाना चाहे तो काली मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं और अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो चाहे बिना हरी मिर्च डाले भी बना सकते हैं सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाने पर सैंड्विच की स्टफिंग बनकर तयार है अब इस हेल्दी सैंड्विच के लिए हमने लिए हैं ब्राउन ब्रेट आप चाहें तो वाइट ब्रेट भी ले सकते हैं ब्रेट स्लैसे पर इस तरह से अपनी पसंद अनुसार दो से तीन चमच तयार की हुई वेजिटेबल स्टफिंग भर लें इस सैंड्विच को चीजी बनाने के लिए हमने लिया है आमुल चीज स्लैस जो बाजार से बहुत अराम से मिल जाता है अगर आप चाहें तो आप कद्दुकस की हुई मौजेरिला चीज या पनीर का स्लैस डाल कर भी बना सकते हैं फाइनली इस पर एक और ब्रेट स्लैस रखे और अब ये पकाने के लिए तयार है इसी तरह हम बाकी के सैंड्विच भी तयार कर लेंगे बताई के समगरी से तीन सैंड्विच बनकर तयार होंगे सैंड्विच पकाने के लिए एक गरम तवे पर थोड़ा बटर या देसीखी लगा ले और इस पर तयार किया हुआ सैंड्विच रख कर सेख ले इसे हम मीडियम हीट पर सेखेंगे क्योंकि हाई हीट पर ये जट से जल जाएगा सैंड्विच को एक तरफ करके तवे पर थोड़ा और बटर या देसीखी लगा ले और सैंड्विच को पलट कर दूसरे तरफ से भी पका ले सैंड्विच को हलका हलका दबाते हुए दोनों तरफ से बारी-बारी पका ले तक्रीबन एक से डेर मिनट में जब ब्रेट दोनों तरफ से अच्छे से रोस्ट हो जाए तब यह सैंड्विच सर्फ करने के लिए तयार है इस सैंड्विच को सर्फ करने के लिए इसे हम बीच में से इस तरह से काट लेंगे एक्टम परफेक्ट, हल्दी, टेस्टी, चीजी और सबजियों से भरपूर सैंड्विच सर्फ करने के लिए तयार है इसे टोमेटो कैचप के साथ सर्फ करें आज की रसेपि आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे मेरी वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिया लाइक का बटन दबाएं और अपने दोस्तों के साथ मेरी वीडियो ज़रूर शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद करें दोस्तों कर दोस्तों कि आपको किया लिखे